दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं edubagicha. दोस्तों कल हम लोगों ने यानी कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने वर्णमाला यानी कि अल्फ़ाबेट के एक चैप्टर को देखा था, जिसमें ए से लेकर जेड तक के लेटर को देखा था और उसके पोजीशन टेस्ट भी किया था, यानी उसके पोजीशन को हम लोगों ने याद किया था और ऐसा पढ़ा था कि वो ऐसे ही हम लोगों को याद हो गया था, मतलब क्लास में ही याद हो गया था। अभी हम लोग देखेंगे कि वो जो हम लोग याद किए थे पोजीशन, वो पोजीशन को अपने डेली लाइफ में कैसे यूज करेंगे। डेली लाइफ में यूज करने के लिए जैसे कि जैसे मान लीजिए कि आप कहीं घूमने निकल रहे हैं, कहीं भी, या रिलेशन में जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, ऑटो से जा रहे हैं, ऑटो में बैठे हो। जैसे मान लीजिए कि ऑटो वाले तो ऐसे भी आज बहुत सारी मतलब हीरोइन सबकी फ़ोटो चिपका कर रखता है। सपोज कीजिए कि कैटरीना दिख गई, करीना दिख गई, दीपिका दिख गई, तो उस सब लोगों का नाम लिखा होगा Katrina, K A T R I N A. तो उस कैटरीना को आप क्या कीजिए कि उस कैटरीना को आप अपने Reasoning से, यानी आप अपने जो पोजीशन याद किए हैं उससे उसको सॉल्व कीजिए। जैसे K eleven, A one, T twenty, R eighteen, I nine, N fourteen, A one, इस तरह से हम लोगों ने ये अपने दैनिक जीवन में हम लोग इसको याद कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम लोगों को पढ़ना है कि इस अल्फ़ाबेट को हम लोगों ने ये पढ़ा था कि लेफ्ट से कैसे याद रखेंगे। ठीक है, अब हम लोगों को पढ़ना है कि राइट साइड से कैसे, मतलब ये जेड से लेकर जेड से ए तक हम लोगों ने पढ़ा था, ए से लेकर जेड तक, लेकिन अब और इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे कि जेड से लेकर ए तक कैसे याद रखेंगे, यानी राइट से लेफ्ट की तरफ बढ़ेंगे और याद करते चलेंगे, वो भी चुटकियों में याद रखेंगे। देखिए कैसे, इसमें चार यहाँ फॉर्मूले हैं, इसी चारों फॉर्मूले को पढ़कर हम लोग ये टोटल याद कर लेंगे। देखिए फर्स्ट में है ए टू जेड, ये तो क्लियर है, जैसे हम लोग कहते हैं ना ए टू जेड कंप्लीट, तो ए टू जेड कंप्लीट का मतलब क्या हुआ, ए और जेड। ठीक है, यानी लेफ्ट साइड से एक नंबर पर ए और राइट साइड से एक नंबर पर जेड, यानी ए का जस्ट उल्टा अगर हम करें तो जेड होगा और वाइस वर्सा। ठीक है, यानी जेड का ए होगा। क्लियर। दूसरा है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट trick है, और वो trick है क्या, उफ बाय लव। उफ बाय लव, लोग नहीं कहता उफ, कोई भी काम से उब जाता है तो उफ कहता है ना, तो वही उफ बाय लव। अब देखिए ये यू है, और ये एफ है, यानी लेफ्ट साइड से एफ सिक्स नंबर पे होता है और राइट साइड से सिक्स नंबर पे कौन होगा, ये यू होगा। अब एक चीज यहां समझने वाली बात है, जब भी बात की जाए राइट साइड की, जब भी बात की जाए राइट साइड की, तो हम लोग हमेशा 27 से माइनस करते हैं। कितना से माइनस करेंगे, 27 से। और यही बात हमेशा याद रखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए कहा जाए कि राइट साइड से पहला लेटर कौन सा होगा, तो जेड होगा। कैसे मान लें कि राइट साइड से पहला लेटर जेड होगा, तो देखिए कैसे मान लेते हैं। जेड का नंबरिंग होता है ना 26, ठीक है। तो हमने अभी बोला है कि राइट साइड से पूछे तो 27 से माइनस करना है। तो देखिए 27 में हम माइनस वन करेंगे तब 26 होगा कि नहीं, यानी कि इस जेड के पोजीशन को पाने के लिए राइट साइड से हम लोगों को 27 से ये सबट्रैक्ट करना पड़ रहा है, ठीक है ना। तो अब वहीं देखिए कि हो गया ना क्लियर। अब इधर यू है, यू का एक्चुअल लेफ्ट साइड से पोजीशन होता क्या है, 21 होता है ना, लेकिन राइट साइड से अगर हम निकालें तो 27 और माइनस 21, देखिए 6 आया ना, क्लियर। तो ये 6 होता है, यानी राइट साइड से करने के लिए हमेशा 27 से घटाते हैं, ठीक है, न कि 26 से। 26 से कभी मत सब्ट्रैक्ट मत कीजिएगा, कभी नहीं, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये हो गया उफ बाई लव। बाई का मतलब क्या हुआ, लेफ्ट से दो नंबर पे बी और राइट से दो नंबर पे Y, clear. L O V E, इसका पेयर बना दीजिए, एल ओ और वी ई, ठीक है, एक दूसरे के अपोजिट। जैसे देख लीजिए लेफ्ट साइड से एल होता है 12 पे और राइट साइड से जब 12 पे आएंगे तो फिर ओ हो जाएगा, तो ये याद हो जाएगा। वैसे ही लेफ्ट साइड से ई होता है पाँच नंबर पे, वैसे ही राइट साइड से भी होता है पाँच नंबर पे, ऐसे याद रखेंगे। तो ये याद रख लेंगे हम लोग उफ बाई लव, यानी उफ यू और एफ, यू का उल्टा एफ, बी का उल्टा वाई, एल का उल्टा ओ और ओ का उल्टा एल, अब भी का उल्टा ई और ई का उल्टा भी। कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग यहाँ तक याद कर लिए। यू का उल्टा एफ तो एफ का उल्टा यू, बी का उल्टा वाई तो वाई का उल्टा बी, एल का उल्टा ओ तो ओ का उल्टा एल और भी का उल्टा ई तो ई का उल्टा भी। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग देखेंगे, जैसे कि मान लेते हैं कि किसी के नाम में, कोई भी पर्सन का नाम हो, किसी के नाम में अगर हम लोग जी लगाते हैं तो वो जी लगाना क्या दिखाता है, वो रेस्पेक्ट को दर्शाता है। ठीक वैसे ही जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, जैसे राकेश जी, राजेश जी, है ना, धनंजय जी, मतलब जी लगाने का मतलब क्या हुआ कि उनको रेस्पेक्ट देना। ठीक वैसे ही जो हम लोग शर्ट पहनते हैं ना, शर्ट, तो शर्ट पहनते हैं उसमें भी अगर जी लगाइए तो क्या हो जाएगा, shirt-g, क्या हो जाएगा, shirt-g। तो देखिए अगला फॉर्मूला हम लोग का है shirt-g। कहिएगा कैसे ही, shirt-g, shirt-g मत कहिएगा, shirt-g, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन पे जरा ध्यान रखना है। चलिए अब इसमें क्या है, एस एच का अपोजिट है, I R का अपोजिट है और टी जी का अपोजिट है। देखिए कैसे, लेफ्ट साइड से आठ नंबर पे एच होता है तो राइट साइड से आठ नंबर पे क्या होगा, हम लोग कहे हैं ना राइट साइड में सत्ताईस से डिवाइड सॉरी सब्ट्रैक्ट करते हैं ना, तो चलिए इसको सब्ट्रैक्ट कीजिए तो क्या आ गया नाइन और ये वन, क्या हो गया नाइनटीन। नाइनटीन किसका होता है, एस का होता है ना। तो देखिए राइट साइड से हो गया ना एट नंबर पे एस और लेफ्ट साइड से एट नंबर पे एच, तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हो गए, ये इसके और ये इसके, आई और आर के हो गए और टी जी का हो गया, ठीक है ना। जैसे जी लेफ्ट से सेवन नंबर पे होता है वैसे ही राइट से सेवन नंबर निकालना होगा, तो राइट से तुरंत हम सेवन माइनस कर देंगे, तो देखिए सेवन में से सेवन गया जीरो, टी ट्वेंटी। अब ट्वेंटी किसका होता है, टी ट्वेंटी हमको पता है, तो टी देखिए, तो टी का अपोजिट जी, जी का अपोजिट टी, आई का अपोजिट are और आर का अपोजिट I, S का अपोजिट एच और एच का अपोजिट एस। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए ये मतलब होता Reasoning है, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, लेकिन इसको थोड़ा सा समझना होगा, अपना तर्क को लगाना होगा, बस काम आगे निकलते जाएगा। अगला और लास्ट trick है इसमें का, पी के मैंने जो किया, क्या पी के मैंने जो किया, क्या किया, तो किया D W C X, D W C X, P के मैंने जो किया, देखिए पी के यानी देखिए पी के मैंने एम एन जो किया जे क्यू, क्या किया जी, डी डब्ल्यू और सी एक्स किया, ठीक है। अब इसको समझ लेते हैं, आइए। पी के यानी पी का अपोजिट के और के का अपोजिट पी, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। एम का अपोजिट एन और एन का अपोजिट एम, कोई दिक्कत नहीं। जे का अपोजिट क्यू और क्यू का अपोजिट जे, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। डी का अपोजिट डब्ल्यू और डब्ल्यू का अपोजिट डी, डी डब्ल्यू, सी का अपोजिट एक्स और एक्स का अपोजिट सी।
इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पी के मैंने जो किया D W C X, P के मैंने जो किया डी डब्ल्यू सी एक्स। फिर वैसे ही shirt G, shirt G, S H I R T G, S का अपोजिट एच, आई का अपोजिट आर, टी का अपोजिट जी, shirt-g. फिर इधर उफ बाय लव, यू का अपोजिट एफ, बी का अपोजिट वाई, एल का अपोजिट ओ और भी का अपोजिट ई। और ए टू जेड तो क्लियर ही है, ए का अपोजिट जेड और जेड का अपोजिट ए। यहां तक समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसको देख लीजिए कि कैसे हम इसको डेली लाइफ में कैसे यूज करेंगे, कैसे इसको हमेशा के लिए याद रखेंगे। तो याद रखने का एक और एक अचूक रामबाण है क्या? प्रैक्टिस। प्रैक्टिस ही एक ऐसा चीज है जिससे कि हम किसी भी चीज पे विजय प्राप्त कर सकते हैं। आइए देखिए, अब ये तो हम लोग समझ गए हैं, ठीक है ना। अब इस समझना क्या है कि जैसे मान लीजिए क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन कहेगा prove that God, God equal to 420। अब ये मत समझिएगा कि गॉड 420 है, लेकिन ये प्रूफ करना है, एक क्वेश्चन है, एक बनाया ही गया है कि prove that God equal to 420। तो अब then dog equal to what, dog equal to what. अब इसी में रिलेशन ढूंढना है कि कैसे गॉड को 420 कह दिया गया तो डॉग को क्या कहा जाएगा। तो पहले हमको ये निकाल लेना होगा कि गॉड को 420 कहा है तो इस जी ओ डी और 420 में कोई ना कोई रिलेशन होगा। अब उस रिलेशन को ढूंढना है, आइए देखते हैं। देखिए जी का क्या पोजीशन होता है 7, ओ का पोजीशन होता है 15 और डी का पोजीशन होता है 4, यानी इसी में से कहीं ना कहीं से आया होगा 420। तो कैसे आया होगा जी? तो देखिए इसको इंटू कर दिया है और इसको इंटू कर दिया है, तो कितना हो गया, ये 60 और ये 7, 420 आ गया ना। तो यानी तीनों को इंटू कर दिया है, तीनों को मल्टीप्लाई कर दिया है। तो वैसे ही हम इसके नंबर को, इसके पोजीशन को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो D होता है 4, O होता है 15 और G होता है 7। देखिए तो सेम वैल्यू आ गया, इक्वल टू 420, यानी कि गॉड भी 420 और डॉग भी 420, ठीक है। अब ये मत समझिएगा कि गॉड और डॉग दोनों 420 होता है, गॉड तो सर्व सर्वा है, रही बात डॉग तो डॉग भी बहुत फेथफुल होता है, बहुत वफादार होता है। ये भले क्वेश्चन के लिए ऐसे कर दिया गया है, ठीक है। तो ये बात हम लोग समझ गए। अब देखिए कि इसको हम याद कैसे रखेंगे। हमेशा कहीं भी पढ़ने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम रूम में बैठेंगे, मतलब कलम कॉपी के सहारे ही पढ़ सकते हैं। पढ़ना तो हम हर एक कदम पे अपने दैनिक जीवन में सीखते रहते हैं। एक एक कदम पे चाहें तो हम लोग सीख सकते हैं। जैसे कहीं घूमने जा रहे हैं, बाइक चला रहे हैं, मान लीजिए बाइक ही बाइक से जा रहे हैं या किसी गाड़ी से जा रहे हैं, सामने वाले किसी गाड़ी के पीछे लिखा होता है ना ब्लो हॉर्न, लिखा होता है ना कीप डिस्टेंस, तो इस सब चीज़ों पे हम लोग क्या करते हैं, सीख लेते हैं उसी से। अब कीप डिस्टेंस लिखा है तो कीप डिस्टेंस को हम लोग क्या करेंगे, अपने माइंड में आ, सेट कर लेंगे कि इसका पोजीशन होगा क्या, ठीक है। तो इस तरह से हम उसको कर सकते हैं। आइए एक बार थोड़ा सा हम लोग फिर से रिवाइज कर लें। ए टू जेड यानी ए का अपोजिट जेड और जेड का अपोजिट ए। उफ बाई लव, you का अपोजिट एफ, एफ का opposite you, by love, B का अपोजिट वाई और वाई का बी, एल का अपोजिट ओ और भी का अपोजिट ई। ऐसे समझ गए, चार ही trick है। ए टू जेड, उफ by love, third number shirt G, shirt G, S H I R T G. Last क्या है, पी के मैंने जो किया, क्या किया, D W C X. P के मैंने जो किया D W C X. Clear. इसी चारे, चारों trick के माध्यम से हम लोग एक दूसरे के अपोजिट को निकाल लेंगे और ये सब जब याद हो जाएगा, याद तो ऑलमोस्ट हो ही गया होगा, थोड़ा सा और रिवाइज की जरूरत है। जैसे ही याद होगा उसके बाद हम लोग कोई भी प्रॉब्लम को तुरंत चुटकी में बना लेंगे, ठीक है। और ऐसे जैसे हम लोग अभी एक एग्जांपल करके देखे हैं, गॉड इक्वल टू 420, तो डॉग इक्वल टू what, तो डॉग इक्वल टू भी 420। क्लियर। तो देख लीजिए इस तरह से आप लोग, अ, इसको रख याद कीजिए, और याद तो ऑलमोस्ट हो ही गया होगा, इसको प्रैक्टिस कीजिए। और अगर वीडियो ये तो दमदार है ही, इसके बाद बहुत सारा एक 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 से बढ़कर एक वीडियो आएगा जो कि मतलब सुपर्ब होगा, सुपर्ब से सुपर्ब, मतलब कहता है ना सुपर से भी ऊपर, तो वैसे होगा। इस तरह से आप देखिए, वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।